हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, एक नया दिन और हम फिर से प्रस्तुत हैं एक नई कहानी के साथ। आज की कहानी है वह आखिरी सबक। तो चलिए दोस्तों, आज की कहानी शुरू करते हैं। उस दिन जब सवेरे स्कूल जाने में मुझे बहुत देर हो गई थी, मन में बड़ा डर लग रहा था। वैसे तो कोई बात नहीं थी, लेकिन हेमिल मास्टर साहब ने यह जो कह दिया था कि मैं सबसे सकर्मक और अकर्मक क्रियाओं की परिभाषा पूछूंगा, और मुझे एक फूटा शब्द भी याद नहीं था। एक क्षण के लिए मेरे मन में आया कि आज स्कूल ही ना जाऊं और सारा दिन इधर उधर कहीं बाहर ही बिता दूं। दिन बड़ा अच्छा था, आसमान साफ था और मीठी मीठी धूप फैली हुई थी। सड़क के किनारे वाले जंगल में चिड़िया खूब चहक रही थी और लकड़ी चीरने की जो मील है उसके पीछे सिपाही कवायद कर रहे थे। यह सब कुछ उन अकर्मक और सकर्मक क्रियाओं से कहीं ज़्यादा दिलचस्प था, लेकिन फिर भी अपनी तबीयत को रोकने का बल मुझ में था। इसलिए मैंने स्कूल की तरफ लंबे लंबे डग बढ़ाए। टाउन हॉल के पास से गुजरते हुए मैंने देखा कि एक बुलेटिन बोर्ड के सामने बड़ी भीड़ इकट्ठी है। गत 2 वर्षों में लड़ाई हारने, सेनापति की आज्ञाओं, बजट आदि के जितनी भी बुरी खबरें थीं वे सब इसी बुलेटिन बोर्ड पर प्रकाशित होती थी। और मैंने चलते चलते ही सोचा, अब और कौन सा नया मामला उठ खड़ा हुआ। पर मैं रुका नहीं, भस्मक तेजी से लमक चमक कर चलने लगा। वाक्टर लोहर, जो अपने नौकर के साथ खड़ा वहाँ बुलेटिन पढ़ रहा था, चिल्लाया, बबुए भागे मत जाओ, वक्त से बहुत पहले स्कूल पहुँच जाओगे। मैंने सोचा कि यह मेरा मजाक उड़ा रहा है और मैं अपनी उसी रफ्तार से चलता ही चला गया। हाफता हाफता स्कूल पहुंच गया। स्कूल लगने पर हमेशा ही इतना शोरगुल होता था कि वह सड़क पर सुनाई पड़ता। डेस्क के खुलने बंद होने की फटफटाहट, जोर जोर से एक साथ सबक पढ़े जाने की एक तेज़ आवाज़, यहाँ तक कि ठीक ठीक शब्दों को समझने के लिए कान पर हाथ रखने पड़ते थे, और सबसे ऊपर मास्टर साहब का रूल का रोर, जो उसे बार बार मेज पर घर पटकने से होता था। किंतु इस समय सब कुछ शांत था। मैं सोच रहा था कि जब मैं चुपके से जाकर अपने डेस्क पर बैठने की कोशिश करूंगा तो बड़ी हलचल मचेगी, परंतु उस दिन तो वास्तव में सब ऐसे चुप नजर आ रहे थे जैसे इतवार की सुबह हो।
खिड़की से ही मुझे दिखाई दिया कि क्लास में सब लड़के अपनी अपनी जगह पर बैठे हैं और हेमिल मास्टर साहब अपना लोहे वाला भयानक रूल बगल में दाबे हुए चक्कर काट रहे हैं। मुझे सामने के दरवाजे को ही खोलकर अंदर क्लास में घुसना पड़ा। अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उस समय मैं कितना डरा और सहमा हुआ होऊंगा, किंतु कुछ हुआ नहीं। मास्टर साहब ने बड़ी मुलायमत से पूछा, बच्चू फैज, जाकर जल्दी से अपनी जगह पर बैठ जाओ, हम तुम्हारे बिना ही पढ़ाई शुरू करने वाले थे। बेंच पर कूदकर मैं अपने डेस्क पर जा डटा। जब तक कि मेरा डर कुछ दूर नहीं हो गया, मैंने नहीं देखा कि मास्टर साहब आज हरा कोट, चुन्नाटेदार कमीज़ और काली रेशमी टोपी सब चीज़ें बेल बूटी से कड़ी हुए ही पहने थे। यह कपड़े वे उस दिन पहनते थे जिस दिन इनाम बंटता था। यही नहीं बल्कि सारा स्कूल एकदम शांत और गंभीर था। और मुझे ताज्जुब तो सब हुआ जब मैंने देखा कि पिछली बेंचों पर जो हमेशा खाली पड़ी रहती थी, ग्वार लोग भी बिल्कुल हमारी तरह चुप बैठे थे। ती पंखा टोपा लगाए बुढ़ा होसर बैठा था, जो किसी ज़माने में नगर का मेयर था। इसके सिवाय एक भूतपूर्व पोस्ट साहब भी अन्य कहीं व्यक्तियों के साथ बैठे हुए थे। सब के सब मातामी मुद्रा बनाए हुए थे। हाउसर साहब अपने साथ एक पुरानी फटी चीथड़ा प्राइमर उठा लाए थे, उसी खोले हुए अपने घुटनों पर रखे थे। उनकी एक बड़ी ऐनक भी उस पर रखी हुई थी। मैं यह सब देखकर आश्चर्य ही कर रहा था कि हेमिल साहब अपनी कुर्सी पर चढ़े और उसी मुलायम तथा विनम्र स्वर में जिसमें कि आते आते उन्होंने मुझे कहा था, कहने लगे, लड़कों, आज मैं तुम सबको पढ़ा रहा हूँ। बर्लिन से आज्ञा आई है कि ऑल्जक और लॉरेन के स्कूलों में सिर्फ जर्मन ही पढ़ाई जाए। तुम्हारे लिए कल से कोई नए मास्टर साहब आ जाएंगे, इसलिए आज फ्रेंच का यह तुम्हारा आखिरी सबक है, खूब ध्यान से पढ़ना। और यह शब्द मेरे कानों पर जैसे बिजली की तरह गिरे। अब समझ आया कमबख्तों ने उस बुलेटिन बोर्ड पर क्या लिखा था। फ्रेंच का मेरा आखिरी सबक, और अभी तो मुझे अच्छी तरह लिखना भी नहीं आया, और यही सब ख़त्म है। मैं अब आगे नहीं पढ़ सकूँगा क्या? हाय हाय, मैंने अभी तक अपने सबक ना याद करके कितना बुरा किया।
बेकार ही चिड़ियों के अंडों की तलाश में घूमता रहा, बेकार ही अपना वक्त इधर उधर आवारागर्दी में खोया। वे किताबें जिनकी सूरत देखकर मुझे बुखार चढ़ती थी, व्याकरण इतनी भारी थी कि ले जाने में आफत पड़ती थी, और वह महात्माओं की kahaniya आज सब मुझे पुराने दोस्त की तरह लग रहे थे, जिनसे जुड़ा होना अब असंभव मालूम हो रहा था। और बेचारे मास्टर भी तो, वे अब हमेशा के लिए जा रहे हैं और मैं अब उन्हें कभी देख भी नहीं सकूँगा। सिर्फ इस कल्पना मात्र से ही मैं हेमिल साहब शक्ति को भूल गया और भूल गया उनके उस लोहे के रूलर को भी। हाय बेचारा, आज इस आखिरी सबक के उपलक्ष्य में ही तो उसने अपने इतवार वाले बढ़िया कपड़े पहने थे। हाँ, और मेरी समझ में आया कि गांव के वे वृद्ध सज्जनगण क्यों पीछे बेंचों पर बैठे थे और इतने सुस्त थे। अब वे फिर कभी स्कूल में जो आ नहीं सकेंगे। मास्टर साहब की 40 वर्ष की सेवा के प्रति अपनी कृतज्ञता प्रकट करने और उस देश का अभिनंदन करने जो अब उनका नहीं रहा था, वे लोग आए थे। मैं यही सोच विचार कर रहा था कि मेरा नाम पुकारा गया। अकर्मक क्रिया की परिभाषा सुनाने का मेरा नंबर था। क्या उस अकर्मक क्रिया की कठिन परिभाषा को बिना एक ही गलती किए हुए मैं ज़ोर से साफ साफ नहीं कह सकता था? लेकिन पहले ही शब्द में मैं गड़बड़ा गया और भूत बना खड़ा रह गया। दिल मेरा धक धक कर रहा था और आंख ऊपर उठाने की हिम्मत ना होती थी। मास्टर हेमिल ने कहना शुरू कर दिया था, फ्रेंच में तुम्हें फटकारूंगा नहीं, तुम्हें खुद ही शर्म आनी चाहिए। कितनी बुरी बात है। हम लोग रोज़ रोज़ यही कहते थे कि ओह बहुत तेरा वक्त है, कल पढ़ लेंगे, और तुम देखो यही कहते कहते हम कहाँ आ पहुँचे हैं। कल अब हमारे लिए नहीं आएगा। कल आजकल में जर्मन लोग आ जाएंगे और कहेंगे, यह क्या बात है, तुम लोग बनते तो फ्रांसीसी हो पर अपनी भाषा ही नहीं लिख सकते और ना पढ़ सकते हो। और फ्रेंच एक तुम ही ऐसे नहीं हो, वरन हम में से और भी न जाने कितने ही ऐसे हैं जिन्हें यह भर्त्सना सुनने को मिल सकती है। तुम्हारे पिता तुम्हें पढ़ाने के लिए चिंतित नहीं थे, वे तुम्हें किसी खेत या मील में काम लगा देना चाहते थे जिससे कि कुछ आमदनी हो। और मैं भी दोषी हूँ। क्या मैंने अक्सर ही पढ़ने के बजाय तुम्हें अपने बगीचे में पानी देने नहीं भेजा है? और जब मैं मछली के शिकार को जाता था तब भी तो तुम्हें एक दिन की छुट्टी दे जाता था।
इस प्रकार हेमिल साहब की इधर उधर की बातचीत करते करते फ्रेंच भाषा पर ही आ गए। कहने लगे, संसार की सबसे सुंदर भाषा है यह, सबसे ज़्यादा साफ और सही। हमें इसकी पूरी रक्षा करनी होगी, क्योंकि जब देश गुलाम हो जाता है तब उसकी स्वतंत्रता वापस लेने के लिए केवल एक कुंजी शेष बची रह जाती है, और वह कुंजी है उस देश की भाषा। परतंत्रता की जेल में बंद मनुष्य के लिए उसकी अपनी भाषा ही स्वतंत्रतादायक कुंजी है। यह कह चुकने के बाद मास्टर साहब ने व्याकरण खोली और सबक पढ़ाने लगे। मुझे बहुत आश्चर्य हुआ कि वह तो सब समझ में खूब अच्छी तरह आ रहा था। मेरा ख्याल है कि न तो मैंने कभी इतना ध्यान लगाकर कभी पढ़ा था और न मास्टर साहब ने ही तबीयत लगाकर इतनी अच्छी तरह कभी पढ़ाया था। ऐसा मालूम होता था कि वे बेचारे जो कुछ जानते थे, जाने से पहले सब पढ़ा देना चाहते थे, सब एक बार ही हमारे दिमाग में ठूंस देना चाहते थे। व्याकरण के बाद सुलेख शुरू हुआ। आज हेमिल साहब हम सब लोगों के लिए नई नई कॉपियाँ लाए थे, जिनमें बड़े ही खूबसूरत गोल गोल अक्षरों में लिखा हुआ था, ऑल्जक फ्रांस ऑल्जक। इतने बड़े बड़े शब्दों से लिखी इन कापियों के सारे क्लास भर में ऐसे लगते थे जैसे हर एक डेस्क पर झंडा फहरा रहा हो, और सब चुपचाप बैठे लिखने में तन्मय थे। पन्नों पर चलती हुई निबों की आवाज़ भर होती थी। एक बार कुछ भौरे कमरे में उड़ाए, किंतु किसी ने उनकी ओर ध्यान नहीं दिया, छोटे छोटे बच्चों ने भी नहीं, जो अक्षरों की गोलाई को भी ध्यानपूर्वक इतनी सावधानी से बना रहे थे जैसे वे गोलाइयाँ भी फ्रेंच हो। छत पर कबूतर बोल रहे थे। मैंने सोचा, क्या वे इन कबूतर को भी जर्मनी में बोलने के लिए मजबूर करेंगे? लिखते लिखते जब मेरी नज़र हेमिल साहब की तरफ उठ जाती थी तो मैं देखता था कि वे कमरे की किसी एक न एक चीज़ पर टकटकी लगाए देखते कि वे कमरे किसी एक चीज़ पर, मानो वह अपने मस्तिष्क में यह चित्रित कर लेना चाहते थे कि उस छोटे से क्लास में सब चीज़ें कैसी लग रही हैं। ख्याल कीजिए, 40 बरस से वे इसी कमरे में हैं, इसी कमरे में जहां उनके सामने हमेशा उनकी क्लास बैठी रही। ख्याल कीजिए, 40 बरस से वे इसी कमरे में रह रहे हैं, इसी कमरे में जहां उनके सामने हमेशा उनकी क्लास बैठी रही है और जिसकी खिड़की से बाहर बगीचा चमकता रहा है पूरे 40 वर्ष। सब कुछ वैसा ही था, केवल डेस्क और कुर्सियां घिस घिस कर चिकनी हो गई थी। बगीचे में वॉलनट का पेड़ बड़ा हो गया था और वह हॉम्प बेल जो स्वयं उन्होंने अपने हाथों से लगाई थी, खिड़कियों के सहारे बल खाती हुई छत पर जा पहुंची थी।
उफ, बेचारा गरीब, यह सब छोड़ते हुए उसके दिल में कितना दर्द उठ रहा होगा। छत पर उनकी अपनी बहन संदूक ठीक कर रही थी, सो उसकी खटर पटर भी क्लासरूम में सुनाई पड़ रही थी। कल ही उन्हें देश छोड़कर चल जो जाना है, और वे हरेक का सबक सुनने की हिम्मत बांध रहे। सुलेख लिखाने के बाद इतिहास का एक पाठ उन्होंने पढ़ाया। फिर बच्चों ने बा बे बी ओ बू करके शोर करना शुरू किया। वहाँ कमरे के पंखे बेंच पर वृद्ध होसर ने चश्मा पहनकर और प्राइमर दोनों हाथ में पकड़कर पढ़ना शुरू किया, और वे भी चिल्ला से ही रहे थे। भावावेश से उनकी आवाज़ कांपने लगी थी और हमें सुनने में इतना मज़ा आ रहा था कि खूब हंसने और शोर करने को जी चाहता था। आह, और वह आखिरी सबक मुझे कितनी अच्छी तरह याद है। यकायक गिरजे के घंटे ने 12 बजाए और इसी के बाद एजलिस के घंटे ने भी। ठीक इसी वक्त कवायद करके लौटते हुए सैनिकों की टुकड़ी भी खिड़की के पास सुनाई पड़ी। हेमिल मास्टर साहब भी कुर्सी से उठ खड़े हुए। बिल्कुल पीले पीले और लंबे लंबे लग रहे थे मुझे, इतने कि जितने कभी मालूम ना पड़े। दोस्तों, उन्होंने कहा, मैं, और जैसे उनके गले में कुछ अटक गया हो, वे आगे बोल ना सके। मेज पर से चौक का एक टुकड़ा उठाकर वे चुपचाप बड़ी शान से ब्लैक बोर्ड की तरफ चले और उस पर जितने बड़े बड़े अक्षर लिखे जा सकते थे उनमें लिख दिया, फ्रांस जिंदाबाद। और लिखकर उन्होंने अपना सर दीवार के सहारे टिका दिया। बिना बोले उन्होंने अपना हाथ हिलाकर आदेश दिया, जाओ, स्कूल खत्म। दोस्तों, यह थी कहानी वह आखिरी सबक, एक बहुत ही भावात्मक कहानी। आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर कहानी अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करें। Thank you friends.